उत्तर प्रदेश में इंडिया गठबंधन को 70 सीटें मिलने की उम्मीद थी, लेकिन सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग कर ऐसा होने से रोका गया। अगर सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग न होता तो यूपी का रिजल्ट कुछ और ही होता। यह बातें इंडिया गठबंधन से उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर संसदीय सीट से नवनिर्वाचित सांसद लालजी वर्मा ने HornbillTV bureau chief Anup Chaudhary से खास बातचीत में कही है और फैज़ाबाद सीट पर इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी की जीत पर सांसद लालजी वर्मा ने कहा कि प्रभु श्री राम के आस्था का केंद्र है और यह बात फैज़ाबाद की देवतुल्य जनता ने साबित कर दिखाया कि धर्म अपनी जगह है और राजनीति अपनी जगह है।
सपा सांसद लालजी वर्मा जी हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। सर, जिस तरह से ये जीत हुई है इंडिया गठबंधन की और जिस तरह से यूपी में भारतीय जनता पार्टी ने नारा दिया था अस्सी का पूरे देश में चार सौ पार का, पहले से ही आप लोग कह रहे थे ये घमंड का नारा है और आखिर जो रिजल्ट आया वह काफ़ी चौंकाने वाला था, क्या कहना चाहेंगे? और इससे पहले आपको बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद बहुत बहुत। निश्चित रूप से मैं प्रदेश की महान जनता को, जिसने भारतीय जनता पार्टी के अहंकार को तोड़ते हुए लोकतंत्र और संविधान बचाने के लिए नौजवानों को रोजगार की अपेक्षाएं जो थी, बार-बार जिस तरह से पेपर लीक करके भारतीय जनता पार्टी ने उनके मंसूबों पर पानी फेरने का काम किया था, उसका जवाब प्रदेश की जनता ने देने का काम किया। हालांकि हम सब लोगों को इससे भी ज़्यादा अपेक्षाएं थीं। सत्ता का जो दुरुपयोग किया गया, जिस तरह से धन बल का भी प्रयोग किया गया, उसके कारण इंडिया गठबंधन की सरकार बनने में कमी रह गई। हमें पूरा विश्वास था कि कम से कम सत्तर सीटें उत्तर प्रदेश से ही इंडिया गठबंधन को मिलेगा, लेकिन किन्हीं कारणों से फिर भी मैं प्रदेश की महान जनता का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ।
लाल जी, जिस तरह से आपने कहा कि सत्ता का दुरुपयोग किया गया और सपा सुप्रीमो ने भी कहा था, मेरठ हुआ और फर्रुखाबाद हुआ, बांसगांव हुआ, वहाँ पे भी जब डीएम वहाँ पहुँचे हैं तो वोटिंग जो काउंटिंग हो रही थी स्लो कर दी गई और आप जहाँ से निर्वाचित हुए अंबेडकर नगर से, वहाँ पर आप पर भी दबाव बनाने की कोशिश की गई। क्या लगता था वाकई में जो चुनाव हो रहा था दबाव में हुआ?
निश्चित रूप से जिस तरह से जो मैंने देखा अंबेडकर नगर में, जिस तरह से धन बल और बाहुबल का खुला प्रदर्शन हुआ, और अगर उसकी शिकायत करने पर पुलिस के लोग जो शिकायत करता था उसी को प्रताड़ित करते थे, यहाँ तक कि हमारे समर्थकों को, ज़्यादा से ज़्यादा समर्थकों को पुलिस ने टेरराइज करने का काम किया।
उन्होंने एक लाल नोटिस भेजा जिसमें 100 प्रतिशत केवल समाजवादी पार्टी के समर्थकों को दिया। भाजपा के बड़े से बड़े अपराधी घूमते रहे, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। इससे भी चुनाव के पहले जिस तरह का, इस तरह का धन बल का उपयोग किया गया, उससे निश्चित रूप से थोड़ा बहुत फर्क पड़ा, अन्यथा जो हम लोगों की अपेक्षाएं थी वो पूरा होता।
चुनाव आयोग की क्या भूमिका रही?
चुनाव आयोग तो बिल्कुल
मौन।
मौन बैठा रहा, एक तरह से कहीं दिखाई नहीं पड़ता था कि कोई चुनाव आयोग है, कोई ऑब्जर्वर है, ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता।
अच्छा, आखिरी सवाल मेरा ये है, जिस तरह से 2024 का रिजल्ट आया है यूपी में और पूरी जनता ने नकार दिया भारतीय जनता पार्टी को, खास तौर से जिस राम को, प्रभु श्री राम सबके आस्था का केंद्र है, लेकिन राम के नाम पे जो राजनीति की जा रही थी, अब उनको अयोध्या से भी हाथ धोना पड़ा, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, श्री राम आस्था के विषय हैं और कोई भाजपा में है वही केवल राम को नहीं मानता, राम सर्वव्यापी हैं और सारे लोग उनको मानते हैं। लेकिन राम के नाम पर राजनीति या धर्म के नाम पर राजनीति, हमारा संविधान उसकी अवहेलना करता है, उसको विरोध करता है। निश्चित रूप से जिस तरह का दुरुपयोग किया गया धर्म को और उसके बाद भी चुनाव आयोग मौन रहा, उसका जनता ने जवाब दिया है और ये कहा है कि धर्म अलग है और राजनीति अलग है। इस बात को जनता ने सबूत दिया है। विशेषकर अंबेडकर नगर और फैजाबाद पूरे मंडल की जनता हमेशा नफरत की राजनीति के खिलाफ अपने फैसले को देती रही है और ऐसा फिर एक बार करके दिखाने का काम।
अच्छा, जो जनाधार आया है, क्या लगता है 2027 से पहले 2024 का जो जनाधार है, जो दो दो हज़ार सत्ताईस आएगा आने वाले समय में, क्या लगता है यूपी से भी सफाया होगा जिस तरह से आपने सफाया किया?
निश्चित रूप से दो तिहाई से ज़्यादा बहुमत के साथ उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी।
ठीक है, आप नवनिर्वाचित सांसद LaljiVerma हैं जो अंबेडकर नगर से हैं। इनका साफ कहना है कि जिस तरह से जनता ने जनाधार दिया है और जिस तरह से धर्म की आड़ में राजनीति की जा रही, धर्म अपना अलग है और राजनीति अलग है, और जिस तरह से जो रिजल्ट आया है 2024 में, 2027 का जब रिजल्ट आएगा उसमें भी इनको इनका जो जनाधार है काफ़ी होगा और उस समय जब 2027 का रिजल्ट आएगा यूपी में समाजवादी पार्टी की सरकार बनेगी। वीडियो जर्नलिस्ट विजय के साथ अनूप चौधरी, HornbillTV लखनऊ।